श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। छत्रपति शिवाजी नगर औरंगाबाद महाराष्ट्र में गुरुजी पंडित pradeepmishra जी के द्वारा वाची जा रही सत्यम शिवम सुंदरम शिव महापुराण कथा के पहले दिन की कथा आज पूर्ण हो चुकी है। ये कथा एक जून से सात जून तक दोपहर में दो बजे से पाँच बजे तक चलने वाली है। सत्यम शिवम सुंदरम शिव महापुराण कथा के पहले दिन की कथा में गुरुजी ने कुछ नए उपाय बताए हैं, जिसमें से गुरुजी ने पाँच बेलपत्र और पाँच जगह जल वाला एक विशेष उपाय बताया है। और गुरुजी ने कहा है ये उपाय करने से आपकी मनोकामना दो माह के अंदर पूरी हो जाती है। ये एक विशेष और नया उपाय है जिसे आपको कब और कितनी बार करना है और कैसे करना है यह हम आपको इसी वीडियो के अंत में करके दिखाएंगे, ताकि ये उपाय आपको आसानी से समझ में आ सके। साथ ही कल दो जून और शुक्रवार का दिन है और इस दिन किया जाने वाला एक विशेष महालक्ष्मी उपाय लेकर आए हैं। इस उपाय की जानकारी भी आपको इसी वीडियो के अंत में मिलने वाली है। आज की कथा में गुरुजी ने अठारह उपाय पत्र उपयोगी जानकारियाँ दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से दे देंगे। अगर आपने आज की कथा नहीं सुनी है तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको इस छोटे से वीडियो से प्राप्त हो जाएगा। आज की वीडियो का प्रश्न इस प्रकार है, औरंगाबाद में चल रही शिव महापुराण कथा के पास कौन सा ज्योतिर्लिंग है? A Bhimashankar, B Nageshwar, C Trimbakeshwar या डी घृष्णेश्वर। आप इस प्रश्न का उत्तर कमेंट के जरिए हमें भेज सकते हैं और हम इस प्रश्न का उत्तर कल के वीडियो में आपको बताएंगे। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। सत्यम शिवम सुंदरम शिव महापुराण का वर्णन करते हुए गुरुजी ने बताया, सत्य ही भगवान विष्णु हैं, शिवम मेरे शिव हैं और सुंदरम मेरे ब्रह्मा हैं। इसके बाद गुरुजी ने कहा, ढंग की जिंदगी जीना शुरू करो, ढोंग की जिंदगी मत जियो। दिखावट, सजावट और मिलावट ये जीवन को बर्बाद कर देते हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। रामायण, भागवत और शिव महापुराण तीनों में अंतर है। एक बहुत बड़ा अंतर है। रामायण मनुष्य को जीना सिखाती है, भागवत मनुष्य को मरना सिखाती है और शिव महापुराण मनुष्य को संसार में सही ढंग से कैसे जीना है ये सिखाती है। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। जितनी शिव परीक्षा लेते हैं उतनी कोई भी परीक्षा नहीं लेता है और ये भी सत्य है, जितना शिव प्रदान करते हैं उतना कोई भी प्रदान नहीं कर सकता है। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। शोभा जी पत्र लेकर आई। मेरी बेटी पाँच छः साल से गवर्नमेंट की परीक्षा की तैयारी कर रही थी, पर उसे सफलता नहीं मिल रही थी। बहुत परेशान हो गए। दो से तीन बार ऐसा लगा कि जॉब लग जाएगी, पर जॉब नहीं लगी। बेटी ने पशुपतिनाथ व्रत करना शुरू किया और साथ में रोज एक लोटा जल चढ़ाना शुरू किया और शिव पर विश्वास करना शुरू किया। और बेटी ने मुझसे कहा, शिव जी ही मुझे पास कर सकते हैं और अब मेरी गवर्नमेंट जॉब लगेगी, ये निश्चित है। और बाबा का ऐसा आशीर्वाद मिला, दूसरा ही पशुपतिनाथ व्रत हुआ और मेरी बेटी का मुंबई पुलिस में चयन हो गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। निर्मला जी पत्र लेकर आई। गुरुजी, मेरी पड़ोसन सीहोर गई थी और वहाँ से कंकड़ लेकर आई और कंकड़ को ही शंकर मानकर उसका पूजन करने लगी। और मैंने सुना था सीहोर कुबेरेश्वर धाम का कंकड़ शंकर का पूजन तीन माह ही कर लिया जाता है तो मनोकामना पूरी हो जाती है। आपने तीन महीने कहा था, पर मेरी बेटी का दो महीने में ही बैंक में मैनेजर के पद पर चयन हो गया है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। शिव महापुराण की कथा सुनना मतलब कल्प वृक्ष के नीचे बैठने के बराबर है और कल्प वृक्ष की छाँव में बैठने से जैसे जो बोलो वो सच हो जाता है, उसी तरह शिव महापुराण की कथा की छाँव में बैठने वाले की मनोकामना तीन महीने में पूरी हो ही जाती है। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। अब तो बेलपत्र पर भी रिसर्च शुरू हो गई है और वैज्ञानिक यहाँ तक पता लगा पा रहे हैं कि बेलपत्र में कैंसर, लीवर, शुगर, बीपी और थायराइड को भी ठीक करने की क्षमता होती है। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने आज की कथा में एक विशेष उपाय बताया है, नया उपाय बताया है। यदि कोई विषम परिस्थिति हो, काम नहीं हो पा रहा है, काम अटक गया है या आपकी कोई मनोकामना है जो बहुत समय से अटकी हुई है, वो पूर्ण नहीं हो रही है, तो आपको शिवलिंग पर एक बेलपत्र और जल एक विशेष क्रम से अर्पित करते जाना है। जैसे जहाँ जहाँ हम जल अर्पित करते हैं, जो जल चढ़ाने का क्रम होता है, जैसे गणेश जी के स्थान पर जल चढ़ाते हैं, कार्तिकेय जी के स्थान पर चढ़ाते हैं, अशोक सुंदरी माता के स्थान पर चढ़ाते हैं, गौरा माता के स्थान पर जल चढ़ाते हैं, फिर अंत में पूरा जल शिवलिंग पर चढ़ाते हैं। तो अब इसमें उपाय में आपको ऐसे करना है, सबसे पहले आपको बेलपत्र गणेश जी के स्थान पर अर्पित करना है, उसके बाद उस पर जल चढ़ाना है। इसी तरीके से दूसरा बेलपत्र आपको कार्तिकेय जी के स्थान पर चढ़ानी है, फिर आपको थोड़ा सा जल चढ़ाना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। उसी प्रकार से फिर एक बेलपत्र आपको अशोक सुंदरी माता के स्थान पर चढ़ाना है और फिर जल चढ़ाना है। फिर माता पार्वती के हस्त कमल पर बेलपत्र चढ़ाना है और थोड़ा जल आपको वहाँ चढ़ा देना है। फिर अंत में पांचवी बेलपत्र आपको शंकर भगवान के शिवलिंग के ऊपर अर्पित करना है और पूर्ण जल शिवलिंग के ऊपर आपको अर्पित करना है। पांच जगह बेलपत्र अर्पित करके, पांच जगह जल अर्पित करके आप जो अटके हुए कार्य के लिए कर रहे हो वो कार्य, वो कामना दो महीने में पूरी हो जाएगी, ये निश्चितता है। ये उपाय आपको उत्तर दिशा की ओर मुख करके करना है, मतलब जहाँ से जलाधारी का पानी नीचे करता है उसके ठीक विपरीत जगह पे खड़े होना है, मतलब शिवलिंग के पास खड़े होकर आपको ये उपाय करना है या आप बैठकर ये उपाय कर सकते हैं। गणेश जी के स्थान और कार्तिकेय जी के स्थान के पास जाकर भी आप बेलपत्र अर्पित कर सकते हैं, पर जब हस्तकमल की ओर जाएंगे और शिवलिंग के ऊपर बेलपत्र और जल अर्पित करेंगे तब आपका मुख उत्तर दिशा की ओर हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। गुरुजी ने कहा है आप ये उपाय पाँच से सात सोमवार करके देखिएगा, सफलता ज़रूर मिलेगी। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। जय श्री पत्र लेकर आई। 2012 में मेरे बेटे को खेलते खेलते पाँव में लग गई और डॉक्टर ने पाँव का चेकअप किया तो डॉक्टर ने हड्डी में कोई कष्ट बताया और पाँव में पट्टा चढ़ गए और 2012 से दवाई चलती रही, पट्टा चढ़ता रहा पर बेटा ठीक नहीं हुआ। 2022 तक ऐसे ही क्रम चलता रहा। बेटा कॉलेज जाने लगा और पाँव की तकलीफ़ ठीक नहीं हुई और तकलीफ़ बढ़ गई। फिर डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने बताया पैर में इन्फेक्शन है, हड्डी गल चुकी है।
हड्डी सड़ चुकी है। सारे डॉक्टर का इलाज कराया पर कोई आराम नहीं मिला। फिर किसी ने शिवलिंग पर पांच जगह जल अर्पित करने को कहा और साथ में बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाकर उस बेलपत्र का आचमन कराना शुरू किया और जो बेटा कई वर्षों से चल नहीं पा रहा था वो मात्र आठ से दस दिन में ठीक हो गया और चलने भी लगा है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर। पांच जगह चढ़ाया गया जल आपको मनवांछित फल की प्राप्ति करा देता है। उसी तरह पांच जगह किया गया प्रणाम आपको जीवन में आनंद की प्राप्ति प्रदान कर देता है। जैसे अपने पिता के चरणों को जो व्यक्ति प्रणाम करता है उसको गरीबी नहीं आती। माता को प्रणाम करता है वो कभी बदनसीब नहीं होता। जो अपने भाई को प्रणाम करता है उसे गम नहीं आता। जो अपनी बहन को प्रणाम करता है उसका चरित्र कभी गंदा नहीं होता। और जो अपने गुरु को प्रणाम करता है उसके जीवन में कष्ट कभी नहीं आता, कभी बर्बाद नहीं हो सकता। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। सोलह साल की बेटी साक्षी का चालीस बार चाकू मारकर और सर में पत्थर मारकर मार डाला गया। टीवी में रोज डिबेट हो रही है, कोई उसके चरित्र के कुछ कहेंगे तो कोई कुछ कहेगा। हम तो बस इतना कहना चाहेंगे, गुरुजी ने कहा कि सनातन धर्म में रहने वाली लड़की, भगवान का भजन करने वाली लड़की, भगवान को मानने वाली लड़की ऐसा कैसे कर सकती है, दूसरे लोगों के चक्कर में कैसे आ जाती है। वहाँ से कई लोग निकल कर जा रहे हैं। कई लोगों ने समझाया हुआ कि इससे बात मत करो, इससे साथ मत रहो। माता ने समझाया होगा, पिता ने समझाया होगा, भाई ने समझाया होगा, पड़ोसियों ने समझाया होगा, पर उसने कहा होगा वो मेरे दिल में बसता है, वो ऐसा नहीं हो सकता, बहुत अच्छा है। इसके बाद गुरुजी ने कहा आपको स्वयं समझना पड़ेगा, आपको स्वयं झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और दुर्गावती बनना पड़ेगा। बढ़ते हैं आज की कथा की बारहवीं जानकारी की ओर। जिस घर के बेटा या बेटियों को अपने पिता के शब्द बुरे लगने लगे, माता के शब्द बुरे लगने लगे, भाई या बहन के शब्द बुरे लगने लगे और दूसरों के शब्द अच्छे लगने लगे, दोस्तों के शब्द अच्छे लगने लगे, तो ये बात निश्चित है आपके जीवन का विनाश होने वाला है, ये निश्चितता है। बढ़ते हैं आज की कथा की तेरहवीं जानकारी की ओर। आशा जी पत्र लेकर आई। मैंने टीवी के माध्यम से सुना था एक लोटा जल सारी समस्या का हल होता है। मेरा बेटा एक वर्ष से प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था, पर ऐसा लगता था कि बेटे की गवर्नमेंट जॉब लगनी चाहिए। बेटा ना शंकर भगवान को मानता था, ना कोई संत के पास जाता था। मेरे बेटे का इंटरव्यू था तो मैंने कहा शिव पर विश्वास करके इंटरव्यू देने चले जाओ। तो बेटा कहा माँ आप कहाँ इन टीवी वाले महाराजों के चक्कर में आ जाती हो, ये सब अपना बिजनेस चला रहे हैं। तो मैंने कहा बेटा सीहोर वाला महाराज ऐसा नहीं है, वो तो सिर्फ एक लोटा जल शिवलिंग पर चढ़ाने को कहता है, सीहोर आने को भी नहीं कहता है। इसके बाद बेटे ने शिवलिंग पर जल चढ़ाना शुरू किया और इसके बाद प्रदोष के दिन बेटे से कहा शिव के दर्शन करते हुए बेलपत्र को प्रदोष काल में शिवलिंग पर अर्पित करना होता है या फिर शिखर के दर्शन करते हुए कामना करते हुए निकल जाओ, तब भी शिव सुनता है। और मैंने भी कह दिया अगर भोले तू है तो मेरे बेटे की नौकरी लगवा दे। और बाबा की कृपा ऐसी हुई कि मेरे बेटे की सरकारी नौकरी लग गई है, उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की चौदहवीं जानकारी की ओर। कई बार आपने देखा होगा लोग अपना सर भोलेनाथ की पिंडी को लगा देते हैं, शिवलिंग को लगा देते हैं। ऐसा वो क्यों करते हैं? ऐसा वो इसलिए करते हैं कि ललाट में जो दुख लिखा है, किस्मत में जो तकलीफ लिखी होती है, वो महादेव के शिवलिंग के स्पर्श से, सर के स्पर्श होने से भी वो सही हो जाता है। बढ़ते हैं आज की कथा की पंद्रहवीं जानकारी की ओर। मंदिर से मिले हुए फूल का सबसे पहले कहाँ लगाना चाहिए, कहाँ रखना चाहिए? गुरुजी ने कहा है इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। जब भी आपको कोई पुष्प मिलता है मंदिर से, लिंग पुराण में भी पुष्प का वर्णन मिलता है, जिसके अनुसार मंदिर से मिले हुए फूल को नैनों से लगाकर, हृदय से लगाकर या मस्तक से लगाकर कानों में लगाया जाता है। इसलिए ऐसा किया जाता है क्योंकि भगवान का प्रवेश हमारे कानों से होता है। और कर्ण में लगाने के बाद उस फूल का विसर्जन कर दो। पर एक बात का ध्यान रखें, पुष्प का आपके कर्ण में लगाना ज़रूरी होता है, आपके कानों में लगाना ज़रूरी होता है। बढ़ते हैं आज की कथा की सोलहवीं जानकारी की ओर। कानों का छिद्र और नाक का छिद्र दोनों मर्यादा का प्रतीक है। कान के दोनों छेदों का बहुत महत्व है। अगर कोई अच्छा बोले तो आपको कान के छिद्र से अंदर प्रवेश कर लेना है, और अगर कोई आपको बुरा बोल रहा है, निंदा कर रहा है, अपशब्द बोल रहा है, तो वो कान के बाले का जो छिद्र होता है उससे बाहर निकाल देना है। बढ़ते हैं आज की कथा की सत्रहवीं जानकारी की ओर। शिवलिंग पर जल चढ़ाने से जो जल चढ़ा रहा है उसकी सात पीढ़ियां नहीं इकहत्तर पीढ़ियां तर जाती हैं। कई लोग कहते हैं शिव ने हम पर कृपा करना बंद कर दिया है, शिव अब हमारी नहीं सुनते हैं। तो इस पर गुरुजी ने कहा आपने शिव पर विश्वास करना बंद कर दिया है, आपने शिव पर भरोसा करना बंद कर दिया है, इसलिए आपको ऐसा लगता है शिव ने आपकी सुनना बंद कर दिया है। क्योंकि याद को अगर आप उल्टा करके पढ़ेंगे तो आपको दया पढ़ने को मिलेगा, अर्थात आप याद करोगे तो भोलेनाथ की दया आपको प्राप्त होकर रहेगी। बढ़ते हैं अठारहवीं जानकारी की ओर। यदि आपके घर में धन संपदा की कमी है, लक्ष्मी नहीं आ रही है, तो कल दो जून शुक्रवार का है, इस दिन आपको एक विशेष उपाय करना है। आपको एक कमल गट्टा लेना है। यदि कमल पुष्प मिल जाता है तो ठीक है, यदि कमल गट्टा है तो एक कमल गट्टा एक लोटा जल के अंदर आपको डाल लेना है और फिर वो कमल गट्टा निकालने के बाद वो जल आपको शंकर भगवान के शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। शंकर भगवान के शिवलिंग पर जल श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अर्पित कर देना है। जलाधारी से आ रहे जल को अपने जल कलश के अंदर झेल लीजिए और अपने घर में उसका सिंचन कर देना है। उससे आपके घर में धन संपदा की कमी कमी नहीं होगी, घर में धन संपदा बढ़ती चली जाएगी। आज के उपायों से जुड़े आपके मन में यदि कोई क्वेश्चन है, सवाल है, तो आप कमेंट बॉक्स के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर टाइप कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।